तमाम तारीफ़ Allah के लिए जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम वाला है। मैं न्यूयॉर्क की लाइफ बताना चाह रहा पेपर के बगैर। यहाँ कुछ दिन पहले काले और गोरे में जो है एक तनाज़ा बिल्कुल तंग नज़रिए के लिहाज से काले और गोरे का जो है इशू फिर से उठा। कैसे? एक को मार दिया गया काले को, गोरा मार दिया पुलिस वाला। अब वो चल रहा था, बड़ा धूम मच गई एक दो चार दिन। तो इंसान को समझ में क्यों नहीं आ रही ज़िंदगी? क्यों मजहबी किताबें नहीं पढ़ना चाहता हो? क्यों बेजार है? अब यूरोप में एक्सबॉक्स जैसी फिल्में, नई फिल्म एक बिलियन डॉलर बनाती है। एक एक्सबॉक्स की न्यू मूवी एक बिलियन डॉलर बनाती है। लोगों को खेलने की ज़िंदगी चाहिए, लोगों को फ़न की ज़िंदगी चाहिए, लोगों को आखिरत की ज़िंदगी नहीं चाहिए, जबकि वहाँ फ़न है फॉर एवर के लिए। अब जो तमिलनाडु और तेलुगु की तरफ जो है गंदी फिल्में आने लगी है, उसको अब रोकने वाला कोई नहीं है, क्योंकि वो प्रोस्टिट्यूट्स भी हो गए। वो यूट्यूब पे कई बताया फिल्मी हीरोइनें बिजनेस धंधा कर ले रहे हैं, क्योंकि फिल्में बाज़ वक़्त हीरोइनें नहीं चलती, जैसे त्रिशा है वो एकदम किधर चलेगी पता नहीं, आसीन है किधर चलेगी पता नहीं। तो इस तरह से बेशुमार तेलुगु हीरोइनें आती और फिल्मों से जो है गुमनाम जैसी हो जाती, उनका नामो निशान नहीं रहता। तो ये जो फिल्मी दुनिया के अंदर नंगापन आ गया, अब अब इसको कोई नहीं रोक रोक सकता। सेंसर वाले रिश्वत ले रहे या इंसान मज़हब से दूर हो गया। इंसान को दुनिया के अंदर ही फ़न चाहिए, जबकि Allah ताला पूरी Quran में बता रहा पिछली उम्मतों को, पिछले इंसानों को Allah ताला अजाब दे के मार डाला ज़मीन के ऊपर। नहीं समझ में आ रहा, समझ से बाहर है अब ये बात। मज़हब चाहिए नहीं। अब हैदराबाद की बात ज़िंदगी ले लो, हैदराबाद के अंदर Allah का दिया मिडल ईस्ट का जो तुफ़ैल है वो रोज़गार आ रहा हैदराबाद के मुसलमानों का नहीं। वो Allah का दिया मुसलमानों के पास जो मिडल ईस्ट के ज़रिए वया पैसा आ रहा, तो चालीस पकवाने बना रहे एक शादी के अंदर। और Allah के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बोले शादी सादी सीधी करो तो तुम्हारी शादी फारेवर रहेगी, चाहे तुम्हारे अंदर झगड़े रहो, चाहे तुम्हारे जो है एक दूसरे को तुम नापसंद करो, चाहे तुम लोग जो है दोनों से बेजार एक दूसरे से हो जाओ, उसके बावजूद ज़िंदगी का ख़ात्मा Allah के फ़ज़ल से शादी के अंदर, अज़दूजी ज़िंदगी के अंदर मर्द और औरत, शौहर और बीवी के तौर पे मरते हैं।
सुकून भी है Allah के Deen के अंदर सादगी से। मगर अब ये जो इसराफ यानी लाविशली ज़िंदगी, हिमाकत की ज़िंदगी जो हैदराबाद में आ गई, वो लोगों ने भूल गया। उस्मान अली बादशाह के पास दौलत थी, नवाबों के पास दौलत थी, बर्बाद हुए कैसा? यही तो हिमाकत, यही गुरूर और यही तकब्बुर, यही जो है इनकी चाल चलन की ज़िंदगी जो थी, पैसे को जो है हमारे पास है, हम बताना दुनिया को नुमाइश के तौर पे, बर्बाद कर दिया Allah ताला। अब यूरोप के अंदर सत्तर फीसद तलाक हो रही, हैदराबाद में भी शुरू हो गया। जाओ और देखो, मैं एक मेरे दोस्त का भाई आया था, मेरे को कहने लगा आप मेरी मदद करना क्योंकि आप ज़रा हमदर्दी करते हैं दूसरों के साथ। तो मैंने कहा क्या चाहिए तुझे? मेरी शादी हो गई और मेरी बीवी दूसरे दिन मेरे को छोड़ दी, ये बोल के कि मेरे पास बॉयफ्रेंड है बोल के उसका तारुफ कराई। मुसलमानों के घरों में भी हो रहा है, मुसलमान मुसलमान नहीं रहा, हिंदू के साथ शादी कर ले रहे, लड़का और लड़की भी, और जो है हिंदुइज़्म जो है Islam के अंदर दाखिल हो गया, जैसा उनके जो है दिन तमाम के जो आदतें हैं उसमें जो है ना हिंदुइज़्म मालूम हो रहा ना Islam मालूम हो रहा। तो बोला मैं मैं कुछ नहीं कर सकता, क्योंकि अब जब उसने अपना बॉयफ्रेंड तुम्हारे को बताई, हमारे ज़माने में तो लड़कियां हमसे बात भी नहीं करते थे, हम कॉलेजों के ज़माने में तरस जाते थे हम लड़कियों से बात कर। अब ये दौर आ गया कि जो मेरे पास बॉयफ्रेंड है बता रही, मैं कुछ नहीं कर सकता। बोला कोई कुछ नहीं कर सकता। अमेरिका के अंदर या यूरोप के अंदर जो औरत कमाती है हिमाकत से, जो गुरूर करती है, मर्द भी वैसे ही करता है। वो कहता है तू गलत है मैं गलत हूँ, कभी बैठ के बात नहीं करेंगे। ऐसे ही इनकी शादियाँ टूट जाती। सत्तर फीसद आप आके सबवे में देख सकते हैं डिवोर्स केस। अब तो एक लड़की जो हर जगह जो है ऐड लगाई है, ऐसे ऐसी उंगली बता, ये उंगली बताना क्या है मालूम है? वो कहते हैं इंग्लिश में फक you, यानी वो इतनी बड़ी गंदी गाली औरत दे रही। हमारे ज़माने में कभी हम औरतों की गाली ज़बान से निकलती हुई नहीं देखे थे। चालीस साल से जो अफरा तफरी आ गई, चौदह सौ साल के बाद क्या होगा, ये दुनिया चल रही है, अब इसको कोई नहीं रोक सकेगा। फिल्मी दुनिया के अंदर मैं देखो एक झाड़ हूँ, शजर हूँ, मैं एक दरख्त हूँ, मैं अपने जो ख्यालात है वो दूसरे नौजवानों को देता हूँ, अगर उनको फ़ायदा पहुँचता है तो वो ले ले। जिस तरह से कोई भी दरख्त का फ़ायदा, अगर आप जा रहे आम के दरख्त के ऊपर मीठा फल है, आप ज़रूर खाएंगे। उसी तरह अगर से मेरी बात तुमको समझ में आएंगी तो जन्नत पाने के लिए जो है तुम ये दुनिया की जो है ज़िंदगी को ही समझ के दुनिया की दौड़ने के बजाय आखिरत की दौड़ने की ज़िंदगी शुरू करेंगे। दरख्त अपना फ़ायदा नहीं देखता, वो अपनी ज़िंदगी में जितने फल आता है पूरी हयात तक वो दूसरों को बांटता है। उसी तरह मैं भी वीडियो बनाता हूँ, कोई देखे या ना देखे, मेरे को कुछ लेना देना नहीं।
बस दरख्त का फ़ायदा यही है कि Allah ताला उसको पैदा किया और Allah ताला उसको फ़ना करेगा। उसी तरह मेरी ज़िंदगी, मैं फ़ना हो जाऊंगा दरख्त की तरह। जिसको लेना है फ़ायदा ले। फिल्मी दुनिया बर्बाद हो रही, ये सबसे ख़तरनाक जो है हिंदुस्तान को बर्बाद करने का जो है शोशा चल रहा है। अब शैतान ने ये डाल दिया, अब कोई नहीं रोक सकता हिंदुस्तान को। हिंदुस्तान की बर्बादी का सबसे बड़ा मंजर यही है कि रोज़ इंसान खुदकुशी कर रहा, कोई नहीं रोक सकता। रोज़ कत्लो गारत गिरी हो रही, कोई नहीं रोक सकता। रिश्वत आम है, कोई नहीं रोक सकता। पानी पूरी जगह जो है साफ़ सुथरा नहीं मिलता, कोई नहीं रोक सकता। हॉस्पिटलों के अंदर मुर्दों को भी जो है बेच रहे, बिक रहे, कोई नहीं रोक सकता। डॉक्टर का ईमान भी ख़त्म हो गया। अब मुसलमान का ईमान है ही नहीं। अगर मुसलमान के पास होता तो फिल्मों की जो है गंदी फिल्मों को रुकाता नहीं। मुसलमान के पास ईमान ख़त्म हो गया। हिंदुस्तान की बात कर रहा हूँ मैं। वो जो दुनिया के अंदर जो चॉइस वाले हैं ना, Islam जो अपनी मर्जी से पसंद करके लेते हैं, वो लोग ही फॉलो कर रहे हैं। मैं आपको एक मिसाल दूं, टीनेक मस्जिद में न्यू जर्सी में जाकर देखो, एक सरदार Islam कबूल कर लिया, उसकी सौम सलात देखो, उसका बोलना देखो, उसका जो है इल्म देखो, उसका तरीक़े से Islam पे चलना देखो। इसी तरह मैंने यहाँ शिकागो में एक यूसुफ हमज़ा को देखा था, वो Islam में दाखिल हो गया, चॉइस किया और फिर जो है बद्दू की तरह जाके अरबों के अंदर अरबी सीखा, Quran सीखा। इसरार अहमद ने बताया, Allah उनको जन्नत नसीब करे मरहूम, ये अमेरिका के अंदर सबसे काबिल इंसान है। बताया इंसान क्यों प्रैक्टिस करना चाह रहा? क्योंकि उसकी ज़िंदगी उसको समझ में आ गई कि ये फना होने वाली है। एक गरीब, एक भिखारी इंडिया में जिस तरह से एक रुपया लेकर ज़िंदगी गुजार लेता है, पूरी ज़िंदगी भिखारी, उसको इज्जत का कोई पड़ी नहीं रहती, शर्म हया की कोई पड़ी नहीं रहती, लोग गाली गलौज कर रहे हैं उसकी भी नहीं, सिर्फ पेट पालना होता है उसका मकसद ज़िंदगी रहे तक। फिर वो पेट पालना ख़त्म हो जाता है, उसका हयात छीन लेता है Allah ताला। वो भेजा था उसके मकसद के लिए, मगर ये भीख मांग के ज़िंदगी गुजार ले के बेमकसद ज़िंदगी चले गया। उसी तरह इंसान स्मार्ट समझ रहा अपने आप को, साइंटिस्ट समझ रहा है, डॉक्टर एजुकेटेड समझ रहा, उसको भी एक एक जैसा रुपया दे के जो है भिखारी को ज़िंदगी दी गई, उसी तरह एक एक दिन Allah ताला भीख के तौर पे दिया है। अगर उसको नहीं समझ में आया तो वो भी भिखारी की तरह जाएगा दुनिया से। इंसान के अंदर ये ताकत पैदा ही नहीं होना चाह रही कि मैं जो है जन्नत देखूं, मैं देख, मैं दोज़ख से बचाऊं, मैं Allah को पहचानूं। नहीं, इंसान के पास ताकत मादा ख़त्म हो गया, मादा परस्त हो गए दुनिया वाले। दुनिया की मोहब्बत जा बजा इंसान का नहीं है। मौत से ज़्यादा खौफ ज़िंदगी जीने का है इंसानों को। और खौफ ऐसे जो कभी कहीं से फ़ोन आ जाता है बता जाती है, कभी कोई ईमेल गाली गलौज का धमकी का देता है, एसएमएस आ जाता है, डर।
पूरी दुनिया में देखो क्रिश्चियनिटी कहीं नहीं है, मगर हिमाकत से जीना चाह रहा। सौ पर सौ कंट्रीज़ के अंदर है बोले के खुश है वो लोग। हिंदुस्तान के अंदर हिंदुज़म है बोल के खुश है। ऐसा गफलत में जीना चाह रहा इंसान। इंसान ये नहीं देख रहा इंसान कि कोई भी हमारे सामने फरिश्ता क्यों नहीं आ रहा, किताबें क्यों जो है इतनी है, एक ही किताब क्यों नहीं रहेगी दुनिया के अंदर। अगर कोई हमको आके क़त्ल गारतगिरी के बारे में क्यों नहीं समझा रहा, लोग एबॉर्शन करा रहे हैं वो क्यों नहीं समझा रहा, कोई ऐसा क्यों नहीं आ रहा जो तुम बोले उसको जो है मसीहा बोले उसको, कोई नहीं आएगा सामने। हर मज़हब यही समझ रहा हम सही जा रहे। हर आदमी के पास यही है छोटी सी ज़िंदगी साठ साल। अब तो वक्त घट गया, हज़ार साल से साठ साल का। मेरा बोलना क्या है, मैं क्यों बता रहा हूँ ये बातें, क्यों इंसान गंदा हो रहा, क्यों इंसान को समझ में नहीं आ रहा इसके बाद की ज़िंदगी, क्यों उसके अंदर लखलखा नहीं है Allah ताला का दिन तमाम, क्यों याद नहीं करना चाहता उन्हें, क्यों उसको भूल बैठा है, क्यों उसके अंदर खौफ नहीं है, क्या चाहता है वो दुनिया के अंदर? हिमाकत चार इंसानों में, पैसा चार इंसानों में, तुम्हारी दौलत अमेरिका के अंदर लाओ कोई नहीं पूछेगा, तुम रोल्स रॉयस में जाओ कोई नहीं पूछेगा यहाँ, तुम एक से एक पार्टी दो, एक से एक गहना पहनो, एक से एक जो है कपड़ा पहनो, लत्ता पहनो, एक से एक तुम जो है कार खरीदो, कोई नहीं पूछेगा यहाँ। यहाँ सबके पास है। उसी तरह एक वक्त आ जाएगा अमीरी का वक्त, Allah ताला बता दे रहे दुनिया के अंदर क़यामत से पहले हर कोई अमीर रहेगा, गरीब भी नहीं मिलेगा तुमको। मगर Allah के Deen को नहीं समझने वालों के साथ साथ Allah को समझने वाला दुनिया में रहेगा, तब तक ये दुनिया चलेगी। Allah अकबर, Allah अकबर, Allah अकबर।